नमस्कर दोस्तो ब्रिज भूशन शरन सिंग ने महिला पहलवानों के साथ पाच जगहों पर शोषण किया है और कैसे कैसे शोषण किया है जब आपको ये बात पता चली कि न तो आपके रॉंग्टे खड़े हो जाएंगे दोस्तो पहली जगह है होटेल में दूसरी जगह है तीसे जगह है अशोका रोड दिल्ली वाले बंगले पर चोथी जगह है कॉम्पटीशन के दौरान और पाचवी जगह है वोम अप करते होएं तुस्तो इन पाच जगहों पर भारतिय जन्ता पार्टी के सांसर महिला पहलवानों के साथ शोषण करते थे ये बात महिला पहल पहलवानों के बयानों में दो के बयान लीख हो गए और इसको अंग्रिजी अकबर इंडियन एक्सप्रेस ने चाप दिया है आरोप अगर सही है तो ऐसी स्थीते में भारत के प्रधान मंत्री का चुप रहना शोशन को पोशड करने जैसे दिखाई देता है जोस्तों महिला प एक्सप्रेस में छपी हुई रिपोर्ट के मताबिक पहली महिला पहलवान कहती है कि एक बार 2016 के एक टॉर्नमेंट के दौरान रेस्टरॉन में ब्रिजबूशर चरण सिंग ने महिला पहलवान को अपने पास बुलाकर गलत तरीके से उसकी चाती और पेट को छुआ पहलव महिला पहलवान केती है कि साल 2018 में ब्रिजबूशर चंग ने उन्हें देड़ तक गले लगाया रखा था महिला पहलवान को जटक कर अलग करना पड़ा था क्योंकि उनका हार धीरे धीरे उसकी चाती की तरफ बढ़ रहा था महिला पहलवानों का आरोप यी भी है कि साल 2019 मे एक दूसरे टॉर्नमेंट के दौरान ब्रिजबूशन्चन संघ्ञ ने फिर से इसी तरीके से उसकी छाती और पेट को छुआ था ऐक इस अशोक रोड़ वाले अपने बंगले में भी ब्रिजबूशन्चन संघ्ञ ने उसे गलत तरीके से छुआ था यह भी बताया है तरीके से चुआ कि उसकी सांस की जाच कर रहे हैं दोस्तों दूसरी महिला पहलवान यानि जो पहलवान नमबर दो है उन्हों ने अपनी शिकायत में लिखाया है कि 2018 में जब वो अभ्यास कर रहे थी यानि अपनी प्रैक्टिस कर रहे होंगी तब ब्रिजभूशार ने उनकी ट्रेनिंग वाली जर्सी को उपर उठाकर उनके पेट और सीने को ये कहते हुए चुआ कि वो उनकी सांस की जाच कर रहे हैं महिला पहलवान नमबर दो का कहना है कि इस घटना से वो बहुत परिशान और हैरान रहे थी महिला पहलवान नमबर दो ने आगे अपनी F.I.R. में लिखवाया है कि इस घटना के गरीब एक साल के बाद यानि 2019 में जब भारती कुष्टी संग के दफतर गई यानि कि वो दफतर जो ब्रिच भूशन शरन सिंग के घर में ही था उस दफतर कम घर में ब्रिच भूशन शरन सिंग ने बाकी लोगों को बाहर भेज दिया और उसे जबर दस्ती पकड़ने की कुष्श की सोचे दोस्तो, ब्रिजभूशार शर्ण सिंग तो कुष्टी संकिय अध्याक्ष थे सारे नियम, कानून, रूल, रेगुलेशन, कुष्टी आखर कैसे आगे बढ़ेगी सारे इंतजाम कैसे होने है, किसको आना है, किसको जाना है, किससे मिलना है, नहीं मिलना है ये सारी बाते अध्याक्ष की जिम्मेदारी होती है, ये सबका ख्याल रखना अध्याक्ष की जिम्मेदारी में होता है अब ब्रिजभूशा शर्ण सिंग कोच तो थे नहीं, नहीं कोई डॉक्तर है, नहीं सास रोग के विशेशग्य थे तो फिर महिला खिलाडियों की सासे क्यों जाचते थे ये सवाल भी है महिला खिलाडियों के ऑक्सीजन लेवल की चिंता कुष्टी संक्य अध्यक्ष को आखिर क्यों थी और क्या किसी महिला पहलवान की सास जाचने का अधिकार कुष्टी संक्य अध्यक्ष को है अब ये आपको सोचना है इसी सवाल के साथ आज का वीडियो मैं यही समाप्त करती हूँ सोचिएगा नमस्कार जहित